नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ देवयानी इंटरनेशनल लिमिटेड शेयर का टेक्निकल एनालिसिस। और दोस्तों हम डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में क्या अभी खरीदारी करने का एक सही मौका आ गया है या फिर ये कोई धोखा है। दोस्तों अंत में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इस शेयर में हमारे इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल को। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में 164.50 का लेवल पहले एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस था। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले इस शेयर ने इसी लेवल पर मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया था। और यहाँ पर आप देखो दोस्तों जैसे इस शेयर ने इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया था उसके बाद इस शेयर में हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। तेज़ी के बाद जब गिरावट आई तो दो बार इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया, फिर वापस से हमें एक अच्छी तेज़ी दिखाई और अभी भी आप देख सकते हो ये शेयर इसी लेवल पे टिका हुआ है। तो यहाँ पर 164 का लेवल एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण सपोर्ट लेवल हो जाता है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर मुझे इस शेयर में अभी दो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स दिखाई दे रहे हैं। पहला जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है 174.50 का लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इस लेवल पर ऑलरेडी इस शेयर ने दो तीन बार रेजिस्टेंस फेस कर दिया है। तो ये लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। दोस्तों अगर ये शेयर इसका ब्रेकआउट दिखाता है तो उसके बाद जो अगला रेजिस्टेंस है हमारा इस शेयर में वो है वन एटी टू रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों ये लेवल इस शेयर के लिए पहले एक अच्छा सपोर्ट था, पर अब ये शेयर इसके नीचे आ गया, इसके लिए ये लेवल एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो गया है। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं कि ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स अप्लाई कर दिए हैं। दोस्तों वीडियो में आगे जाने से पहले मैं कहना चाहता हूँ कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, इससे जो ये वीडियो का रीच है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा और इंडिया में फाइनेंशियल लिटरेसी बढ़ेगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए अभी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स को, तो यहाँ पर आप देख सकते हो आरएसआई में लगातार डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। और दोस्तों अगर हम आरएसआई की वैल्यू देखते हैं तो यहाँ पर आप देखो आरएसआई की जो वैल्यू है वो भी 40 के भी नीचे आ गई है। तो यहाँ पर आरएसआई मुझे थोड़ा सा वीक दिखाई दे रहा है, पर अच्छी बात यह है कि आरएसआई में छोटी सी रिकवरी भी आई है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में वॉल्यूम इंडिकेटर की, तो यहाँ पर आप देखो हमें जो वॉल्यूम सिग्नल दे रहा है वो है कि यहाँ पर जब भी इस शेयर में गिरावट आती है तो वॉल्यूम अपने आप कम हो जाते हैं। इसका ये अर्थ है कि ये जो डाउन ट्रेंड चल रहा है ये डाउन ट्रेंड एक वीक डाउन ट्रेंड है, मतलब यहाँ से हमें इस शेयर में तेज़ी देखने को मिल सकती है।
अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर दोस्तों मुझे लगता है कि जैसे इंडिया में सब कुछ अभी अनलॉकडाउन हो रहा है और कोविड थर्ड वेव का कुछ भी असर नहीं हुआ इकोनॉमी के ऊपर, तो यहाँ पर मुझे लगता है इस शेयर में खरीदारी करने का एक अच्छा मौका है। अगर ये शेयर 182.20 के रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, मतलब अगर ये शेयर 183 तक जाता है, तो इस शेयर में खरीदारी करने का एक अच्छा मौका रहेगा। दोस्तों उसके बाद जो मेरा सबसे पहला टारगेट रहेगा इस शेयर में वो रहेगा 192 रुपीज़ का लेवल। दूसरा टारगेट रहेगा 220 रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप 174 के बाद भी खरीद सकते हो, पर अच्छा रहेगा जब आप 183 के बाद खरीदते हो। दोस्तों अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो आप इस शेयर को भी होल्ड कर सकते हो, पर अगर ये शेयर 164 के नीचे जाता है तो यहाँ पर हमें एक बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, पर इसकी संभावना बहुत ज़्यादा कम है। पर फिर भी दोस्तों आप इस शेयर में 160 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है, क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।